कोरोना पर आओ करें मन की बात। नमस्कार, मैं हूँ दीपक मिश्रा, आप देख रहे हैं बंसल न्यूज और आज हम चर्चा करेंगे कि आखिर जिस तरह से देश में लॉकडाउन चल रहा है और अलग-अलग लोग अपनी सेवाएँ भी दे रहे हैं, ऐसे में कुछ लोग किस तरह से अपना योगदान दे रहे हैं, देश सेवा कर रहे हैं। और आज मन की बात पर हमारे साथ स्पेशल सेगमेंट में चर्चा करने के लिए मौजूद हैं LNCT ग्रुप ऑफ कॉलेज के Secretary मिस्टर अनुपम चौकसे जी। अनुपम जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस मन की बात स्पेशल सेगमेंट में।
नमस्कार सर, नमस्कार वेरी मच।
आ, सबसे पहले तो सवाल मैं सर यही पूछूँगा आपसे, चूंकि दूसरा फेज है लॉकडाउन का जो 19 दिनों का इस वक्त चल रहा है, देश में एक बड़ा चैलेंज जो है, बड़ी लड़ाई हम लड़ रहे हैं, पूरा विश्व इस वक्त एक बड़ी लड़ाई लड़ रहा है कोरोना से। आप अपना पर्सनल टाइम इस वक्त घर पर कैसे बिता रहे हैं, कैसे व्यतीत कर रहे हैं?
अब काफ़ी सारे काम रहते थे तो अभी नहीं है, तो अभी थोड़ा बच्चों के साथ टाइम दे पा रहे हैं और टेक्नोलॉजी का यूज़ का पहली बार कर रहे हैं कि मतलब अच्छा घर पे बैठ के ज़ूम मीटिंग्स हैं और जितने भी साथ में लोग हैं और हमारा हॉस्पिटल है उसमें डॉक्टर्स के साथ क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है, थोड़ा सा काम करते रहते हैं पूरे दिन।
जी, और जेके हॉस्पिटल के बारे में मैं चाहूँगा सर आप कुछ बताएँ कि यहाँ हालाँकि अभी कोविड हॉस्पिटल घोषित नहीं हुआ है जेके हॉस्पिटल, बट वहाँ पर स्टाफ से लेकर डॉक्टर से लेकर नर्सेज से लेकर कैसे आप उनसे कन्वर्सेशन संवाद करें, कैसे वहाँ पर सब मैनेजमेंट हो रहा है?
कोविड सेंटर क्योंकि भोपाल में एम्स भी है, जीएमसी है और कोई चिरायु है, तो हमने अपने हॉस्पिटल में जो जनरल पेशेंट्स हैं उनके केयर के लिए ज़्यादा रखा हुआ है और डॉक्टर्स और जो नर्सिंग नर्सिंग स्टाफ है उनको पूरा हेल्प कर रहे हैं कि भाई जो जनरल पेशेंट्स को भी तो कोई देखे।
हम्म,
आज की डेट में आप देखेंगे ज़्यादातर प्राइवेट क्लिनिक्स जो हैं वो डॉक्टर्स ने बंद कर रखे हैं कोरोना के डर से, तो हमारे डॉक्टर्स जो पूरा है राउंड द क्लॉक उनके लिए अवेलेबल है।
बिल्कुल। बिल्कुल, ये वर्क फ्रॉम होम जो आपने बताया कि आप बहुत सी चीज़ें घर से ही मॉनिटरिंग करें, कितना चैलेंजिंग आप पा रहे हैं और आने वाले वक्त में आप कितनी यहाँ पर चैलेंजेस देखते हैं, क्योंकि वर्क फ्रॉम होम ठीक है, कारगर तकनीक के जरिए जरिए हम ज़रूर इसको कारगर बना रहे हैं, लेकिन क्या किस तरह की चुनौतियाँ देखते हैं आप वर्क फ्रॉम होम में?
ये एक चैलेंज तो रहा क्योंकि पहली बार ऐसा हुआ है। आपकी कंपनियों में आपने बहुत बार सुना होगा कि वर्क फ्रॉम होम रहता है, वर्क फ्रॉम होम रहता है, पर पहली बार एक कॉलेजेस के लिए जो हमारे क्योंकि मेन फील्ड कॉलेजेस हैं तो जिसमें हमको पहली बार देखने को मिला और उसमें हमको थोड़ा सा कुछ प्रॉब्लम्स आई क्योंकि बच्चे भी जो हैं वो कई रूरल एरियाज के होते हैं, गाँवों के होते हैं, जिनके पास वो कनेक्टिविटी का प्रॉब्लम रहता है।
हम्म,
और कहना मतलब गवर्नमेंट का एक रहता है कि आप वर्क ऑनलाइन क्लासेस चलाइए, ये चलाइए, तो उसका कलेक्ट करते करते डाटा कलेक्ट करते थोड़ा टाइम लगा, but now everything is going smoothly. हमारे टीचर्स क्लासेस ले रहे हैं, जो बच्चे हैं वो ऑनलाइन क्लासेस का पूरा उपयोग कर रहे हैं, but still challenges are there.
चूँकि अनुपम जी आप भविष्य भी गढ़ते हैं बच्चों का, तो ऐसे आने वाले वक्त के लिए आपने क्या प्लान कर रखा है स्टूडेंट्स के लिए, क्योंकि चीज़ें नॉर्मल कब होंगी, हालात सामान्य कब होंगे, ये किसी को नहीं पता है, काफ़ी सारी चुनौतियां रहेंगी, तो फ्यूचर के लिए आपने क्या प्लान कर रखा है कॉलेज के स्टूडेंट्स के लिए?
हम लोग तैयारी में लगे हैं सर। हम लोग ऑनलाइन कंटेंट्स की तैयारी कर रहे हैं, जितने भी अवेलेबल पोर्टल्स हैं, जितने भी AICTE के पोर्टल से हमको कई सारे ऑनलाइन हेल्प मिली है अपने टीचर्स को भी, क्योंकि वो घर पे हैं तो हमने उनको बोला कि आप इस समय का सदुपयोग करते हुए कंटेंट बनाएं, तैयार करें, बच्चों के लिए तैयारी करें कि भाई वो कंटेंट उनको डिलीवर टाइम पे, क्योंकि आप ये मान के चलिए कि अभी एक महीने के बाद कॉलेज खुलेगा तो भी बच्चों का आना पूरा स्मूथ होने में टाइम लगेगा और एक महीने के बाद नहीं, ये लंबा पीरियड लगेगा।
जी, आपके हॉस्पिटल स्टाफ की हम बात करें या फिर कॉलेज के स्टूडेंट्स की बात करें, तो क्या उनकी तरफ से अलग अलग कुछ ऐसी जिज्ञासाएं या कुछ ऐसे प्रश्न आ रहे हैं कि उन्हें आप किस तरह से शांत कराते हैं, क्योंकि ये एक बड़ा चैलेंज है कि एक बहुत बुरे दौर से इस वक्त पूरी इकोनॉमी, पूरा देश विदेश गुजर रहा है, उनसे आप कैसे डील करते हैं, उन्हें कैसे समझाते हैं?
हॉस्पिटल के स्टाफ हॉस्पिटल के स्टाफ को तो जरूर आप जानते हैं, क्योंकि उनको रोज पेशेंट से मिलना है और पेशेंट जब आता है तब थोड़ी मालूम रहता है कि वो कोरोना का पेशेंट हो सकता है या नहीं हो सकता है। उसको तो जब वो स्क्रीनिंग करते हैं और उसके बाद, और कई बार इमरजेंसीज में भी ऐसे केस आते हैं जिसमें हम उस टाइम नहीं चेक कर सकते कि वो कोरोना का पेशेंट है कि नहीं है, डॉक्टर अपना काम करता है। तो एक डॉक्टर पेशेंट जो स्टाफ रहता है उनके मन में रहता है कि सर मान लीजिए कोई पेशेंट आया, उसको हमने ऑपरेट किया और उसके बाद वो निकला कि उसको कोरोना है तो क्या करेंगे, तो हम उसके सेटिस्फाई करते हैं, उनको अपनी तरफ से हम पीपीई किट्स और जितनी सुविधाएं हो सकती हैं वो प्रोवाइड करने की कोशिश कर रहे हैं। और उसके बाद हमने आइसोलेशन सेंटर्स भी बना रखे हैं कि भाई कोई पेशेंट के साथ अगर हो गया, कोई पेशेंट एक्चुअली आ गया और उसके साथ हमारे ट्रीटिंग डॉक्टर्स या नर्सेज की टीम रही, तो वो उतने दिन वो आइसोलेशन में निकालेंगे जब तक मान लीजिए कोई ट्रीट कोविड का सिम्टम आता है या टेस्ट में आता है तब तक के लिए। रहे बच्चों की बात और फैकल्टी की बात जो इन जनरल काम कर रहे हैं, बच्चों को तो हमने श्योर करा हुआ है कि भाई उनका कोई भी लॉस हम नहीं होने देंगे। साथ ही रहे फैकल्टी, उनको भी हमने पूरा उसमें रखा है कि भाई आप क्लासेस लीजिए, जितना आपको हेल्प कॉलेज से चाहिए वो रहेगी। नॉन टीचिंग स्टाफ है उसको हम टाइमली सैलरीज कर रहे हैं, सब कर रहे हैं, हम ट्राई कर रहे हैं कि जितना हमारी तरफ से हेल्प हो सकती है हम ट्राई।
जी आ, मैं चाहूँगा अनुपम जी आप मैसेज भी कुछ दें हमारे दर्शकों को, अपने कॉलेज LNCT group of college के स्टूडेंट्स को और अपने हॉस्पिटल के स्टाफ को, तमाम उन लोगों को क्या मैसेज आप देंगे, किस तरह का धैर्य रखने की जरूरत है, क्योंकि आने वाले वक्त में काफी चुनौतियां हैं।
हम तो डे वन से सर हमने एक वो कैंपेन भी चलाया था कि भाई स्टे होम स्टे सेफ, और आज भी बोल रहे हैं कि कोई क्या हुआ है कि जैसे ही चौदह तारीख को मोदी जी ने इसको आगे बढ़ाया है तो कई लोगों के मन में एक वो आया कि अब फिर चौदह दिन हमको ये भाई घर में रहना है, कोई जेल नहीं है, आप अपने घर पे रह रहे हैं, सुविधा में रह रहे हैं और वो सुविधाएं आगे आपको हेल्प करेंगी, क्योंकि कहीं आप उसमें रहते हैं, आइसोलेशन में रहते हैं, तो वो सुविधाएं आपको कहीं नहीं मिलेंगी जो घर पे मिली हुई हैं। तो be safe, take टेक केयर और अभी मौका है अपने चीज़ों को अच्छा कर सकते हैं, हम स्किल डेवलपमेंट स्किल अपना अच्छा कर सकते हैं एंड बी प्रिपेयर्ड। और हमको भी जैसा मौका मिला है, हम लोगों जैसे कॉलेजेस को भी मौका मिला है कि अपने आप को एनालाइज करने का कि हम ऐसी चीज़ों के लिए तैयार हैं कि नहीं।
और मैं ये भी चाहूँगा कि आप इस पर भी थोड़ा प्रकाश डालें कि LNCT ग्रुप ऑफ कॉलेज के जो तमाम स्टूडेंट्स हैं और जेके हॉस्पिटल के हम स्टाफ की बात करें, उन्हें आप ज़रा ये भी बताएँ कि किस तरह के एहतियात बरतने की ज़रूरत है, क्योंकि हम देख रहे हैं कई अलग-अलग शहरों से, अलग-अलग इलाकों से ऐसी खबरें आ रही हैं जो गैर जिम्मेदाराना होती है, गैर लापरवाही की होती है। हम सभी को मिलकर ही इस कोरोना को हराना होगा, लड़ना होगा। इस पर आप क्या प्रकाश देंगे, क्या मैसेज देंगे?
सर, जो भी प्रिकॉशंस गवर्नमेंट दे रही है, जो भी आ, हमारे लोकल सेंटर्स हैं, डॉक्टर्स हैं, जो बता रहे हैं, उनको पूरी तरह से फॉलो करिए। देखिए मैं घर पे बैठा हूँ अभी, हाथ में ग्लव्स और मास्क लगा के, अभी मास्क मैंने अभी उतारा क्योंकि ये वो था, और घर से बाहर निकले तो प्रॉपर मास्क लगा के घूमें। साथ में हाथ धोने का जो वह है कि हर एक घंटे में हाथ धोएं, 20 सेकंड के लिए हाथ धोएं, डिस्टेंस रखें, जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। और जो कहते हैं कि हमारे युवाओं के लिए सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि डिस्टेंस रखना उनके लिए बड़ा मुश्किल होता है। उनको लगता है कि शाम को मैं अपने फ्रेंड्स हैं, मान लीजिए कोई कॉलोनी में रह रहा है, कोई अपार्टमेंट में रह रहा है, तो उनका मन करता है कि हम जाएं शाम को अपने फ्रेंड्स के साथ थोड़ा देर खेल लें। तो जो पूरे दिन का आपने डिस्टेंस रखा वो तो खत्म ही हो गया, उसका सारा काम ही खत्म हो गया, है ना। तो ये सब चीज़ें जो हैं, आपको डिस्टेंस रखना है, थोड़ा हेल्थ के ऊपर भी ध्यान रखना है।
बिल्कुल
मैं अपना खुद का थोड़ा सा प्रॉब्लम है कि भाई हम घर पे रहते हैं तो बाकी कुछ काम नहीं कर पाते, तो बड़ा मुश्किल हो जाता है। पर स्टिल हम इस समय को निकाल लेंगे, एक महीने डेढ़ महीने को हम निकाल लेंगे तो अच्छा है और जो इससे हम बच पाएंगे।
जी, बिल्कुल ठीक कहा आपने अनुपम जी कि एक धैर्य हमें ज़रूर रखना होगा, एहतियात भी बरतना होगा, निश्चित ही हम इस जंग में जीत जाएंगे। अनुपम जी, आपने समय दिया और हमसे बातचीत की, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
शुक्रिया सर, धन्यवाद।
तो ये थी हमारे साथ LNCT ग्रुप ऑफ कॉलेज के Secretary मिस्टर अनुपम चौकसे जी, जो देखिए अच्छी बातें बता रहे हैं कि किस तरह वो भी वर्क फ्रॉम होम का जो है इस पद्धति पर काम कर रहे हैं। आने वाले वक्त के लिए जो चैलेंजेस हैं उसके लिए भी ग्रुप पूरी तरह से तैयार है और एहतियात बरतने की भी हिदायत दे रहे हैं। फिलहाल एक छोटे से ब्रेक के लिए रुक रहे हैं, तुरंत लौटते हैं।